Good morning students, आज हम लिविंग रेप्टाइल Snakes और Lizards के बारे में अध्ययन करेंगे। इन Lizards और Snakes दोनों को ही Squamata ऑर्डर के अंदर रखा गया है रेप्टिलिया के। राइट, Squamata जो शब्द है वो लैटिन भाषा के स्क्वामेटस शब्द से बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है स्केली। स्केली मतलब शल्क युक्त। Squamata यानी scaled reptiles which include lizards and snakes, जिसके अंदर Lizards और स्नेक दोनों आते हैं, is the largest recent order of reptiles. Members of the order are distinguished by their skin. इनकी स्किन ही इनका एक डिस्टिंग्विशिंग फीचर है, जो विच वियर हॉर्नी स्केल्स, जिसके ऊपर हॉर्नी शेल पाए जाते हैं। They have movable jaws bones, making it possible for them to make them the upper jaw relative to their skull. जो अपर जॉ है वो इनके स्कल से जुड़ा हुआ और ऊपर नीचे आगे पीछे हो सकता है, जो शिकार को निगलने के लिए हेल्प करता है। The movable jaws are the most notable in snakes and which are able to open their mouth very wide to swallow large prey. Snakes के अंदर जो अपर जॉ है वो विशेष रूप से बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिबल होता है, जो अपने से बड़े आकार की शिकार को भी निगलने में सहायता करता है। Squamata के जनरल कैरेक्टर्स इस प्रकार से हैं। पहला है the skull of these animals bear two superior temporal opening and these are diapsids. ये डायप्सिड्स इसीलिए कहलाते हैं, डाई मींस दो, एप्सिड्स मतलब टेम्पोरल फोसा, यानी इनके स्कल के अंदर टेम्पोरल रीजन में दो ओपनिंग्स पाई जाती हैं, दो गड्ढे खांच पाए जाते हैं। The maxilla, palatine and pterygoid are immovably articulated with skull. Maxilla, palatine और स्कल जो है वो बिना गतिशील नहीं होती हैं, वो परमानेंटली स्कल से अटैच होती हैं। But the quadrate is movable, इनकी क्वाड्रेट जो बोन है वो मूवेबल होती है। Lower jaw is composed of several pieces of bones. जो लोअर जो है उसमें कई प्रकार के टुकड़े टुकड़ों से मिलकर के बोन पाई जाती है, वो मैंडिबल बनती है, जिसे मैंडिबल कहते हैं। Teeth are either acrodont और pleurodont type and are borne usually on the maxilla. Maxilla के ऊपर पाए जाने वाले जो टीथ हैं वो एक्रोडोंट हो सकते हैं या प्लूरोडोंट यानी तिरछे जुड़े हुए हो सकते हैं मसूड़ों से, प्रीमैक्सिला और मैक्सिला के ऊपर। पैलेटाइन में हार्ड पैलेट होता है इनका। Vertebrae are the procoelous type and possess several bone. Procoelous यानी आगे की तरफ खांच होता है तो सेंट्रम के अंदर और पीछे की तरफ उभार होता है, इसे, इसे प्रोसिलस प्रकार की वर्टिब्री कहते हैं। The ribs are single headed, इनकी जो पसलियां हैं उनके अंदर एक एक सिरे होता है, एक सिरा होता है। Cloacal aperture is transverse slit in form of transverse slit, एक लॉन्गिट्यूडनल ट्रांसवर्स स्लिट के रूप में इनका, इनकी गुदा पाई जाती है। One pair of reversible copulatory sac are present in male. The organ of Jacobson is well developed and this is also only Reptile group that has both viviparous, oviparous and species as well as in ovoviviparous reptiles. यानी बच्चों को भी जन्म देते हैं, अंडों को भी, अंडे भी देते हैं ये, और कुछ अपरिपक्व बच्चों को भी जन्म देते हैं, यानी ओवोविविपेरस भी स्पीसीज पाई जाती हैं इन रेप्टाइल्स के अंदर। एग्जाम्पल्स हैं all lizards and snakes are included in this order Squamata. Squamata में Lizards और स्नेक को शामिल किया जाता है। Lizards and snakes possess distinct characteristic features, so it will be better to study the uh, order up to suborders. This uh, order Squamata is subdivided into the suborder Lacertilia and suborder Ophidia. Ophidia and Lacertilia. अब इस वीडियो के द्वारा हम देखें कि ये जो Lecertilia और Ophidia है, दोनों ही Snakes और Lizards दोनों किस प्रकार से अपने शिकार का पीछा करते हैं, किस प्रकार की इनमें प्रीडेटरी हैबिट पाई जाती है। जैसे कि ये एक स्नेक है जो वर्षावनों में पाया जाता है और ये फ्लाइंग स्नेक है। फ्लाइंग स्नेक से मतलब है फ्लाई पक्षियों की तरह फ्लाई नहीं करता, बल्कि एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर ग्लाइड करता है, हवा में उछल करके ग्लाइड करता है। जैसे ग्लाइड करने से पहले ये अपने आप को एक छोटी टहनी पर, यानी उसके टर्मिनल एंड पर, टहनी के टर्मिनल एंड पर लेके जाता है और फिर वहां से ऑब्जर्व करता है कि उसकी शिकार कहाँ छुपी हुई है। उस शिकार को देखता है वो, देखने के बाद में फिर उसके बाद वो छलांग लगाता है एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर। तो ये एक, ये जो स्नेक है ये फ्लाइंग स्नेक के नाम से जाना जाता है। इसकी जीभ थर्मोसेंसिटिव होती है, टेक्टाइल रिसेप्टर्स होते हैं इसमें, तापमान को सूंघ करके, तापमान को, तापमान से सेंसिटिव से ये अपनी शिकार का पता लगा लेती है। और इसमें ये डालियों को पकड़ने की इनमें अद्भुत क्षमता पाई जाती है। ये अपने आप को लपेट करके डाली के ऊपर और चले जाते हैं, शीर्ष एंड पर जाकर के फिर कूदने का प्रयास करते हैं। जैसे कि इस Snakes ये तैयारी कर रहा है अपनी कूदने की, अपनी पूंछ से कॉइल्ड बना करके और उस शाखा से लिपटा हुआ है ताकि फिसल करके गिर नहीं जाए। उसके बाद में ये जंप लगाएगा, जंप लगाने के बाद में ये दूसरी पेड़ पर जाकर के और चिपक जाएगा या उनकी शाखाओं पर जाकर के गिर जाएगा, पत्तियों पर जाकर के गिर जाएगा। और इस, इस ग्लाइडिंग में इसकी चोट नहीं आती, किसी भी ऑर्गन में इसकी चोट नहीं आती। इस ग्लाइडिंग के लिए ये हैबिचुअल हो चुका है। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे इसने ये जंप लगाई और ये जंप लगाते लगाते ये हवा में तैरता हुआ और ये अपने शरीर को आगे की तरफ धकेलता है और शाखा को पीछे की तरफ धकेलता है, जिससे विदस्टैंड करके जिससे रिएक्शन से ये आगे की तरफ उछलता है और हवा में उछलता हुआ और वर्षा वनों के बीच में वेजिटेशन के ऊपर जाके गिरता है। ये नीचे से उसका लिया हुआ फोटोग्राफ्स वीडियो है, जो जब ये हवा में तैर रहा होता है तो ये एस आकृति में होता है ताकि वो कम से कम धीरे धीमी गति से आए। अगर ये लंबाई में होगा तो वो तेज़ी से गति से आएगा और अगर इस प्रकार से होगा तो और ज़्यादा तेज़ी से गति से आएगा। ये एस आकृति बना लेता है हवा में जब ये तैर रहा होता है, जिससे कि ये धीमी गति से आए और इसकी स्पीड कम हो जाए, जिससे चोट लगने का खतरा कम हो और ये पेड़ की शाखाओं पर आकर के ये गिर जाता है। और पेड़ की शाखाओं पर गिरता है तो पेड़ की शाखाएं चूंकि लचीली होती हैं इसलिए उसको जर्क नहीं लगता, उसको ज़्यादा चोट नहीं लगती। वहाँ पर अपने शिकार को ढूंढता है, शिकार के पास जाता है, धीमे से पहले ऑब्जर्व करता है, फिर शिकार के पास में धीमी गति से जाने का प्रयास करता है। लेकिन अब चूंकि शिकार भी चालाक होती हैं, शिकार इसकी जनरली छिपकलियां Lizards होती हैं, जो आर्बोरियल, आर्बोरियल Lizards होती हैं या फ्लाइंग Lizards होती हैं। फ्लाइंग Lizards वो होती हैं जिनकी पसलियां, आ, फैल करके पंखनुमा संरचना में बदल जाती हैं और वो फ्लाइंग लिजर्ड इनके भोजन होते हैं, सांपों के भोजन होते हैं। ये फ्लाइंग लिजर्ड ने सांप को देख लिया है, अपने दुश्मन को देख लिया है, अपने शिकारी को देख लिया है और उस शिकार के आने से पहले ये ग्लाइड करेगी, ये भी ग्लाइड करेगी, ये भी फ्लाई करेगी, हवा में उछल करके एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जा करके ये चिपक जाएगी। इसमें भी ग्लाइड करने की अद्भुत क्षमता पाई जाती है। इसमें जो अडेप्टेशन पाया जाता है वो अपने आप में स्पेशल प्रकार का है, जैसे कि ये, ये उड़ी और उड़ने के बाद में इसने अपना जो रिब्स हैं वो उसको पंखों के रूप में इस प्रकार से फैला लिया और ये दूसरे पेड़ की छाल से जाकर के चिपक गई। इस प्रकार का इनमें ये अपने आप को बचा लिया इसने। और बचाने के बाद में इसकी अगर पीठ पर ये देखें तो ये रिब्स फैली हुई हैं और इसकी स्किन एक्सपेंडेड हो गई है और वो पंख का रूप धारण कर लिया है। इनकी स्किन इसको चौड़ा करके और ये पंख का रूप धारण कर लेती है, जिससे, जिसके कारण ये जब हवा में तैरती है तो उससे थोड़ा सा इसका स्पीड कम हो जाती है। अब आते हैं Suborder Lecertilia. Lecertilia Latin भाषा के लेसर्टा शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है लिजर्ड। इस लिजर्ड के जनरल कैरेक्टर्स इस प्रकार हैं, they are terrestrial, arboreal और बरोइंग फॉर्म्स। ये जमीन पर पाई जाने वाली और या फिर पेड़ों पर पाए जाने वाले या फिर बिल बना करके रहने वाले प्राणी होते हैं। The elongated body is provided with two pairs of limbs and tail. The upper and lower eyelids are usually movable. इनकी जो आंखें हैं उनके ऊपर पलकें पाई जाती हैं और वो पलकें मूवेबल होती हैं। क्वाड्रेट is slightly movable. इनकी जो क्वाड्रेट होती है वो मूवेबल होती है, वो परमानेंटली, अ, स्कल से जुड़ी हुई नहीं रहती है। Sternum present with the T shape episternum. Sternum के ऊपर टी प्रकार का एपिस्टर्नम पाया जाता है। Tympanum is present, tongue is broad and usually entire and urinary bladder is present. इनमें यूरिनरी ब्लैडर पाया जाता है।
Limbs are usually present and are pentadactyl with claws. इनके पंच उंगली नुमा पैर पाए जाते हैं, अग्र पैर और पश्च पैरों में पांच पांच उंगलियां होती हैं जिनके अंदर नाखून पाए जाते हैं। Eyelids are movable and all are oviparous reptiles. ये सभी अंडे देने वाले प्राणी होते हैं, जैसे कि फ्राइनोसोमा, हॉर्न टोड कहते हैं उसे, लियोलेपिस यूरोमेस्टिस हार्डवेकी जिसे सांडा कहते हैं, मेडिसिनल यूज है इसका। कैलोटिस वर्सिकोलर गार्डन लिजर्ड है, ड्रेको फ्लाइंग लिजर्ड जो अभी हमने देखा, Moloch horridus the devil spiny lizard of Australia, gecko है, लिजर्ड है, हेमीडैक्टाइलस जो हमारे घरों में पाई जाने वाली छिपकली है, सामान्य छिपकली, कॉमन हाउस लिजर्ड जिसे हेमीडैक्टाइलस कहते हैं। माबुइया है, कॉमन स्किंक जो सांप की जैसी छिपकली होती है। ऑफिसोरस ग्रेसिलस है, known as the Burmese glass snake, is only the Indian limbless lizard. ऐसी छिपकली है जिसके अंदर पैर नहीं पाए जाते, Ophisaurus gracilis. This is the very important lizard which have no limbs at all. तो सांप में और छिपकली में क्या अंतर हुआ? पैरों का अंतर नहीं होता, क्योंकि ये छिपकली ऐसी होती है जिसमें पैर नहीं होते, इसलिए इसको सांपों से विभेद करने के लिए दूसरे कैरेक्टर देखने होंगे। हिलोडर्मा, हिलोडर्मा एक तो ऐसी पॉइजनस लिजर्ड है, ओनली द पॉइजनस लिजर्ड जो यूएसए में पाई जाती है, जहरीली छिपकली है। ये इसके विभिन्न प्रकार के चित्र हैं। ये मॉनिटर लिजर्ड है जो विशाल आकार की वेरेनस होती है मॉनिटर लिजर्ड। ये गीको है, ये फ्राइनोसोमा है जिसे हॉर्न टोड भी कहा जाता है, जिसकी सींग जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं। ये ड्रेको है जिसे उड़न छिपकली, उड़ने वाली छिपकली कहा जाता है। ये मबुइया है जो हमारे घरों में जनरली नम और छायादार स्थानों में पाई जाती है। यह हेमीडैक्टाइलस से दीवारों पर चलने घूमने वाली रेंगने वाली छिपकली है। ये एक ग्रीन एनोल है which is which is lizard found in the primarily in some Caribbean island which threatened and bright green skin of the anole turn brown. ये अपनी जो स्किन है उसका कलर को चेंज करने की क्षमता इसमें पाई जाती है। Green anoles are also able to break their tail and away from their body to get away from a predator. This male anole is showing his red uh, dewlap, probably is a uh, territorial display. इनके अंदर अपनी पूंछ को तोड़ करके भागने का ये गुण पाया जाता है, अपने आप ही अपनी पूंछ को तोड़ देते हैं। इनमें ऑटोटोमल कॉर्डोमी पाई जाती है। और इनके अंदर ये मेल है और मेल के अंदर इसका जो गला है वो लाल रंग का इस प्रकार के थैलीनुमा गुब्बारे नुमा बना लेता है, जो जिसका ये टेरिटोरियल बिहेवियर को शो करता है। और Suborder Ophidia की बात करें, Ophidia जिसमें Snakes आते हैं, जनरल कैरेक्टर्स हैं Ophidia के कि these are the commonly known as the snakes, इन सभी को Snakes के नाम से जाना जाता है। Typically scaly warmth and the animals devoid of limb and limb girdles and tympanic membrane. Tympanic membrane नहीं पाई जाती, लिम्ब गर्डल्स नहीं पाई जाती, लिम्स नहीं पाए जाते जनरली, और इनकी आंख के ऊपर आईलिड भी नहीं पाए जाते। Eyes are protected by the scale and modified as a transparent spectacle and they are no movable eyelids. Temporal fossa are totally absent due to secondary mode of adaptation. इनके अंदर टेम्पोरल फोसा बिल्कुल नहीं पाए जाते, इनमें सेकेंडरी एडेप्टेशन, एडेप्टेशन हो गया है जिसके कारण वो विलुप्त हो गए हैं।
वोमेरोनेजल और organ of Jacobson, Jacobson organ जो सूंघने का जो ऑर्गन होता है वो हाईली वेल डेवलप्ड होता है। Maxilla, palatine and pterygoid are the freely movable bones होती हैं। Rami of the mandible are connected by the elastic ligaments and the quadrate is highly flexible. Quadrate is highly flexible होती है। Sternum and episternum are absent. Tympanic membrane जिसे सुना जाता है, सुनने वाली जो membrane, tympanic membrane, tympanic cavities and Eustachian tube are reduced और absent. Vertebrae possess the additional intervertebral articulation known as the zygantra and zygosphene. ज-, इनके ऊपर जो वर्टिब्री होती हैं, इनके, इनके बीच में जो इंटरवर्टिब्रेटरियल डिस्क होती है, आर्टिकुलेशन होता है, उसमें जाइगेंट्रा और जाइगोस्फीन भी पाई जाती हैं extra. They possess a deeply forked highly sensitive tongue and which act as the thermoreceptor, chemoreceptor, tactile receptor. इनमें जो जीभ होती है वो ताप संवेदी, रसायन संवेदी और स्पर्श संवेदी अंग का काम करती है। Most of the snakes are oviparous and some are viviparous like Naja, viper. ज्यादातर जो स्नेक हैं वो अंडे देने वाले होते हैं, लेकिन कुछ स्नेक बच्चे भी देते हैं, जैसे कि नजा है, वाइपर है। For example Python molurus, Indian rock python जो, अ, अजगर जिसे कहते हैं, बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर, एनाकोंडा जैसे सबसे लंबा सांप, सबसे बड़ा विशाल आकार का, 8 मीटर लंबाई हो सकती है इसकी। एरिक्स जोहनी सैंड बोआ जो गले में डाल करके साधु संत वो घूमते रहते हैं, उसे सैंड एरिक्स जोहनी होता है, वो सैंड बोआ कहते हैं उसे। Typhlops aculeatus beaked Indian blind snake. Ptyas mucosus लंबा सा पतला सा एक सांप होता है जिसे पिटियास कहते हैं, रैटल स्नेक कहते हैं उसको। क्राइसोपिलिया ऑरिएटा फ्लाइंग स्नेक, जो अभी हमने बात की, जिसके फ्लाइंग फ्लाई करता है, ग्लाइड करता है एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर, उसे फ्लाइंग स्नेक कहते हैं। ये क्राइसोपेलिया नाम से जाना जाता है। नाजा कोबरा और किंग कोबरा ये दोनों ही नाजा नाजा और नाजा। बंगरस क्रैट ये हाईली, अ, जहरीला एंड पॉइजनस स्नेक है। वाइपर रसेली पॉइजनस स्नेक है, इंडियन रसल वाइपर के नाम से जाना जाता है। और हाइड्रोफिस जो समुद्र में पाया जाता है, जिसे सी स्नेक के नाम से जाना जाता है, Hydrophis is the highly poisonous snake in the world. ये कुछ चित्र हैं, जैसे पाइथन का है, पाइथन इंडियन पाइथन जो इंडियन में पाया जाता है, हाइड्रोफिस है ये समुद्र में पाया जाने वाला जहरीला सांप, और ये है नाजा नाजा जिसे कोबरा के नाम से जाना जाता है। अब Lecertilia और Ophidia यानी छिपकली और सांपों में अंतर क्या है, what is the difference between them? तो डिफरेंस ये इस प्रकार से है। सबसे पहले बॉडी इलोंगेटेड लिजर्ड लाइक होती है Lecertilia की, और Ophidia की सिलेंडर होती है, सिलेंड्रिकल होती है, बेलनाकार होती है, नैरो होती है और स्नेक लाइक होती है। Limbs and girdles well, well developed होते हैं Lecertilia में, जबकि इनमें एब्सेंट होते हैं या वेस्टिजियल होते हैं। आईलिड्स और निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन इनमें पाई जाती हैं, लेकिन सांपों में नहीं पाई जाती, एब्सेंट होती हैं। ईयर, ईयर में टिम्पेनिक ओपनिंग जो है वो Lecertilia में पाई जाती है, लेकिन ऑडिटरी ओपनिंग के रूप में इसमें नहीं पाई जाती, सांपों में नहीं पाई जाती। और टिम्पेनिक एक होल पाया जाता है, छिद्र के रूप में पाया जाता है।
मैक्सिला, टेरिगॉइड और पैलेटाइन, ये तीनों हड्डियां जो हैं वो Lecertilia के अंदर फिक्स्ड पाई जाती हैं, यानी इनमें कोई मूवमेंट नहीं होता है, लेकिन ये फ्रीली मूवेबल होती हैं Ophidia में। माउथ इनका two rami of mandible firmly united anteriorly, तो आगे की तरफ जुड़ा रहता है माउथ, और mandible rami joined by an elastic ligament and can be widely separated during swallowing. और जब सांप किसी शिकार को निगलता है तो उसके माउथ की जो मैंडिबुलर रेमी है, मैंडिबल है, वो मैक्सिला और मैंडिबल बहुत बड़े आकार से खुल जाते हैं, यानी वो कोई परमानेंटली ज्वाइंट नहीं होते, वो लूजली अटैच्ड होते हैं एक दूसरे से। Sternum and episternum, urinary bladder, ये यूजुअली प्रेजेंट होते हैं Lecertilia में, लेकिन Ophidia के अंदर टोटली एब्सेंट होते हैं। प्रीमैक्सिला बियर कोनिकल टीथ और Ophidia के अंदर टूथ लेस होता है प्रीमैक्सिला। प्रीमैक्सिला कहते हैं मैक्सिला यानी ऊपर का जो जबड़ा है उसका आगे का भाग जो होता है प्रीमैक्सिला कहलाता है। उसके अंदर उसके सांपों में दांत नहीं पाए जाते, साइड में पाए जाते हैं दांत, लेकिन छिपकलियों में दांत पाए जाते हैं। टंग जो होती है वो रेयरली नॉच्ड और एक्सपेंसिबल होती है, और इनमें Snakes के अंदर स्लेंडर बाइफिड, बाइफिड होती है, द्विशाखित होती है और एक्सपेंडेबल यानी आगे की तरफ बाहर निक-, निकालने के योग्य होती है। कॉडल ऑटोटॉमी Lizards में पाई जाती है, लेकिन सांपों में कॉडल ऑटोटॉमी नहीं पाई जाती, यानी अपनी पूंछ को तोड़ करके और शिकारी के, अ, पास में छोड़ देना और आप खुद बच करके निकल जाना, इसे कॉडल ऑटोटॉमी कहते हैं। ये Lizards में पाई जाती है, Snakes में नहीं पाई जाती। Lungs, both lungs are equally develop होते हैं Lizards के अंदर, लेकिन Snakes के अंदर एक जो लेफ्ट लंग है वो ग्रेटली रिड्यूस्ड होता है, राइट लंग वेल डेवलप्ड होता है। नंबर ऑफ स्पीसीज की बात करें तो Lecertilia के अंदर 3800 प्रजातियां पाई जाती हैं, जबकि Ophidia के अंदर 3000 सांपों की प्रजातियां पाई जाती हैं। ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल सिंगल होता है Lecertilia में, लेकिन Ophidia के अंदर एब्सेंट हो चुका है, वो सेकेंडरी एडाप्टेशन हो गया है उनमें। इसीलिए जो, जो सांप हैं वो अपनी गर्दन को इस प्रकार से नहीं घुमा सकते, वो पूरा मुड़ना पड़ेगा उनको, नीचे से मुड़ते हैं वो, वो केवल गर्दन को नहीं घुमा सकते, गर्दन को केवल लिजर्ड घुमा सकती हैं, पक्षी घुमा सकते हैं, लेकिन सांप नहीं घुमा सकते, क्योंकि उनके अंदर ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल की संख्या ज़्यादा होती है, उनकी जो स्कल है वो उनकी वर्टिब्री से इस प्रकार से टाइटली जुड़ी हुई रहती है, इसलिए उसका पूरा शरीर घूमता है, न केवल गर्दन, गर्दन से मूवमेंट नहीं होता उसमें। जुगल बोन, बोन इसमें प्रेजेंट होती है Lecertilia में और इनमें Ophidia में एब्सेंट होती है। सेरिब्रल हेमिस्फीयर की बात करें तो सेरिब्रल हेमिस्फीयर Lizards में छोटा होता है और इसमें थोड़ा सा, अ, एक्सट्रीमली इलोंगेटेड होता है। कौन, अ, जो क्रेनियल नर्व है, मस्तिष्क से निकलने वाली तंत्रिकाएं हैं, वो Lecertilia में 12 जोड़ी होती हैं, जबकि Ophidia में 10 जोड़ी या 11 जोड़ी होती हैं। एग्जाम्पल अगर Lecertilia के एग्जाम्पल है जैसे हेमीडेक्टाइलस, कैलोटिस, यूरोमेस्टिस और वेरेनस और इस प्रकार के, और Ophidia के एग्जाम्पल हैं टिफ्लॉप्स है, पाइथन है, बोआ है, लाइकोडॉन है, एरिक्स है, नाजा है, वाइपर है और बंगरस है, इस प्रकार के।
अब इनकी बात करते हैं origin and evolution of Squamata. Origin और evolution के Squamata का origin और evolution किस प्रकार से हुआ होगा, Squamata के पूर्वज कौन से रहे होंगे। Squamata में सभी जो रेप्टाइल हैं उन रेप्टाइलों का जो पूर्वज हैं निश्चित रूप से रेप्टिलिया से हुआ है। रेप्टाइल्स का विकास जो एम्फीबिया से हुआ है, तो एम्फीबिया में या रेप्टिलिया में इस प्रकार का कौन सा पूर्वज था जिनसे Squamata जैसे एनिमल्स पैदा हुए। Squamata is the highly successful order which include 95% of all living reptiles. सभी जीवित जो रेप्टाइल हैं उनका 95% Squamata पाए जाते हैं, यानी Lizards और Snakes पाए जाते हैं। The lizards and snakes are each given the ordinal status or in some classifications. The earliest lizard had appeared in the Triassic and a snake which might be regarded as the legless lizard. Snakes को legless यानी पाद विहीन lizard के नाम से भी जाना जाता है। And diverged from the ancestral line in Cretaceous period. Cretaceous युग के अंदर एक एंसेस्ट्रल लाइन से ये, ये दो शाखाएँ अलग हो गई, एक से Lecertilia बन गए और एक से ओफिडियन बन गए। इस प्रकार skull has lost the temporal arch and allowing movability the quadrate and increased gap. The tongue is notched and biforked. The body scale are generally small and overlapping limbless is, is common. तो limbless पाद विहीनता सांपों में जनरली नहीं पाई जाती, पाद विहीनता जनरली पाई जाती है, पाद नहीं पाए जाते। जैसे कि पेलिकोसोरस एंसेस्टर इनका माना जाता है कि Squamata का विकास पेलिकोसोरस एंसेस्टर से पूर्व से हुआ और स्क्वामेटन बने और उन स्क्वामेटन से फिर दो शाखाएँ बनी, जिससे एक से ओफिडियन बन गए जिससे Snakes बने और दूसरी से Lecertilia बन गई जिससे Lizards बनी। ये बहुत सारी Lizards की और Snakes की, अ, और सब ऑर्डर्स हैं और फैमिलीज हैं जिनसे ये प्रकार के ये बने, ये विभिन्न प्रकार के Lizards हैं जो इनमें पाई जाती हैं। इसके बाद में देता है, इसके बाद ये था Ophidia और Squamata के बारे में। Thank you, thank you very much.